Hello Friends, आज मैं आप सबके साथ बहुत ही tasty उड़द दाल की कचौड़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। खाने में बहुत ही tasty लगती है, बिल्कुल मार्केट स्टाइल कचौड़ी हम घर में बना करके तैयार करेंगे। तो चलिए इस कचौड़ी को बनाना शुरू करते हैं। कचौड़ी बनाने के लिए मैंने एक कटोरी दाल को भिगा करके रख दिया था। दाल बहुत ही अच्छे से भीग चुकी है। इसे मैंने लगभग तीन घंटे भिगाया था। तीन घंटे में दाल हमारी बहुत ही परफेक्ट भीग जाती है। तो धुली हुई दाल का मैंने यूज़ किया था। आप यहाँ पे छिलके वाली दाल को भी यूज़ कर सकते हो। छिलके वाली दाल जब अच्छे से भीग जाए तो छिलके निकाल दीजिएगा, दाल परफेक्ट हो जाएगी कचौड़ी के लिए। तो चलिए अब हम कचौड़ी के लिए कुछ मसाला पीस करके तैयार करेंगे। तो यहाँ पे हमने एक ग्राइंडिंग जार लिया है। ग्राइंडिंग जार में मैंने हाफ टेबल स्पून जीरा डाल दिया है। हाफ टेबल स्पून हम सौंफ डालेंगे, एक टेबल स्पून हम खड़ी वाली धनिया डालेंगे और एक चम्मच भर के हम यहाँ पे कसूरी मेथी डाल देते हैं। और दो मैंने लाल वाली सूखी मिर्च ली है। अच्छे से सारी चीज़ों को ग्राइंड कर लिया है। मसाला हमारा बिल्कुल परफेक्ट, मतलब दरदरा सा जैसा हमें कचौड़ी के लिए चाहिए होगा, तैयार हो चुका है। तो एक बाउल में हम मसाले को ट्रांसफ़र करेंगे और भीगी हुई दाल को हम ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो सारी ही दाल को मैंने ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर दिया है। थोड़ी सी हम अदरक ले लेते हैं। अदरक को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके डाला है। आप यहाँ पे लहसुन अगर पसंद करें तो लहसुन भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने नहीं ऐड किया है। अदरक डाल करके और लगभग दो से तीन चम्मच हम यहाँ पे पानी भी डालेंगे। उसके बाद दाल को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। पहले मैं भूल गई थी तो वापस से मैंने दाल में पानी ऐड किया है और फिर ग्राइंड कर लिया है। तो आप देख सकते हो थोड़ी सी दरदरी सी दाल हमारी ग्राइंड हुई है, जैसी हमें चाहिए थी कचौड़ी के लिए। बहुत ज़्यादा फाइन नहीं करना है क्योंकि हम इसकी कचौड़ियाँ बना रहे हैं, बड़े नहीं बना रहे हैं, इसलिए इसी तरीके से आप इसे ग्राइंड कर लीजिएगा। तो दाल को हम ग्राइंड की हुई दाल को भी हम मसाले के साथ ही बाउल में निकाल लेते हैं। तो अब हम इसमें कुछ मसाले और ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने वन टीस्पून डाल दिया हल्दी पाउडर, वन टीस्पून मैंने यहाँ पे गरम मसाला डाल दिया है और वन टीस्पून अजवाइन लेंगे। अजवाइन को हम इस तरीके से हाथों से क्रश करके डालेंगे जिससे कि फ्लेवर अच्छे से आएगा। और थोड़ी सी वन फोर्थ टीस्पून हम यहाँ पे हींग डालेंगे और वन टीस्पून हम चाट मसाला डाल देते हैं, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देते हैं और टू टेबल स्पून हम यहाँ पे सूजी डालेंगे। सूजी डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन जब आप, अगर आप सूजी डालेंगे ना तो आपकी जो कचौड़ियाँ हैं वो बहुत ही ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी बन करके तैयार होंगी। और एक चम्मच हम यहाँ पे ऑयल डाल करके सारी चीज़ों को पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, मतलब मसाले को और दाल को अच्छे से एक साथ मिक्स कर लेते हैं।
तो दाल को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे हम लगभग 10 मिनट के लिए रेस्ट में रखेंगे, जिससे कि सूजी अच्छे से फूल जाए। तो 10 मिनट हो चुके हैं। चलिए अब हम आगे के प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं चम्मच को निकाल देती हूँ और एक मतलब कप मैंने ले लिया है गेहूँ का आटा। तो गेहूँ का आटा हमें एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, मतलब ये जो दाल है ना, इसी से हमें सारा डो तैयार करना है। कहने का मतलब इतना सा है फ्रेंड्स कि इस डो को लगाने के लिए हमें पानी का यूज़ नहीं करना है, दाल से ही हमें डो तैयार करना है। बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं रहना चाहिए और बहुत ज़्यादा ढीला नहीं रहना चाहिए। और ये ना उड़द दाल की कचौड़ियाँ हैं, तो इसलिए थोड़ा सा मतलब ये जो डो है ना वो हाथों में चिपक रहा था। तो इस तरीके से मैंने एक चम्मच घी ले लिया है, हाथ में लगा लिया है और इसे अच्छे से मैंने गूँथ लिया है। मतलब जितना आप इसे अच्छे से सॉफ्ट करोगे ना, उतनी ही परफेक्ट फुली फुली सी पूड़ियाँ बन करके तैयार होंगी। मैं पूड़ी कह रही हूँ, आप इसे पूड़ी कचौड़ी कुछ भी बोल सकते हो, खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगती हैं। तो डो हमारा बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो चुका है। जैसे हम अक्सर पूड़ी वगैरह का आटा तैयार करते हैं ना, सेम तरीके से आपको इस कचौड़ी का डो तैयार करना है। तो बस सारा डो हमारा तैयार हो गया। इसे मैंने पाँच मिनट के लिए रेस्ट में छोड़ दिया था। पाँच मिनट के बाद मैं इसे मतलब कचौड़ियाँ बनाना शुरू कर रही हूँ। तो मैंने लगभग चार से पाँच लोई तैयार कर ली हैं एक साथ। तो डो को मैंने बहुत अच्छे से चिकना कर लिया था, तो जो लोई है ना वो बिल्कुल भी फट नहीं रही हैं, बहुत ही परफेक्ट बन करके तैयार हो रही हैं। और अब इसे बेलना शुरू करते हैं। तो बेलने के लिए हमें घी या ऑयल लगा करके ही बेलना है, बिल्कुल भी आटे का यूज़ नहीं करना है, मतलब सूखे आटे को लगा करके हमें इसे नहीं बेलना है। हल्के हाथों से हम इसे बेलेंगे, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलेंगे। जैसे हम पूड़ी बेलते हैं ना, तो उस तरीके से हमें इसे नहीं बेलना है। मतलब पूड़ी की अपेक्षा ये थोड़ी सी मोटी रहेगी क्योंकि ये कचौड़ियाँ हैं। तो इस तरीके से हम एक एक करके सारी ही कचौड़ी को बेल लेते हैं। तो कचौड़ी हमने बेल करके तैयार कर लिया है। इधर मैंने ऑयल भी गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल हमारा परफेक्ट गर्म हो चुका है। गैस की फ्लेम को मैंने यहाँ पे मीडियम रखा है। जब आप इस कचौड़ी को पकाएंगे तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम हाई नहीं रहनी चाहिए। स्लो गैस में ही आपको, मीडियम गैस में आपको इसे आराम से पकाना है। मतलब हाई फ्लेम पे आप इसे पकाएंगे तो ये क्रिस्पी नहीं होंगी। और जब आप इस कचौड़ी को कढ़ाई में मतलब ऑयल में ट्रांसफ़र करें तो पहले आप इसे पड़ी रहने दीजिएगा। जब ये ऊपर तैरने लगे ना, तब फिर आप इसे स्पैचुला से दबा दीजिएगा और ये बहुत ही परफेक्ट फूली फूली सी पक करके तैयार हो जाएंगी। उलट पलट के आपको इन्हें दोनों साइड से अच्छे से पकाना है। अगर आपको लग रहा है कि ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म है तो आप गैस की फ्लेम को स्लो कर दीजिएगा। स्लो गैस में आप जितना अच्छे से इसे पकाएंगे ना, उतनी ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा tasty पक करके तैयार होंगी। तो यहाँ पे मैं एक एक करके सारी कचौड़ियों को इसी तरीके से फ्राई कर लेती हूँ। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हमारी ये कचौड़ियाँ तैयार हो रही हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो बहुत ही tasty और बहुत ही ज़्यादा लाजवाब सी हमारी फुली फुली सी कचौड़ियाँ उड़द दाल की तैयार हो चुकी हैं। खाने में बहुत ही tasty हैं। आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आएगी तो लाइक में।